नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। तो नोटिस जो निकल चुका था आपका छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को, चलिए उसी में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। ये देखिए नोटिस में जो आपको डायरेक्टली बताया गया है कि आपका 4th graduation ceremony Marwari college में होने जा रहा है। डेट भी कंफर्म आपका अभी तक नहीं बताया गया है, लेकिन टेंटेटिवली डेट आपको दिया गया है 19 या 20, मतलब या तो 19 को होगा या फिर 20 को होगा। तो आपको क्या करना है कि देखिए इसके लिए अभी आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन का डेट ज़्यादा दिन नहीं दिया गया है, 2 दिन दिया गया है, 2 से 3 दिन दिया गया है। तो ये जो रजिस्ट्रेशन का डेट दिया गया है 26 से लेकर के 28, मतलब 26, 27, 28 के अंदर में आपको रजिस्ट्रेशन करा लेना है जिनको इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे B A, B S C, B com या फिर M A, M S C, M com, या तो फिर आपका जो भी सेल्फ फाइनेंस है या जॉब ओरिएंटेड के कोर्सेज जो हुई है। जो स्टूडेंट दो हज़ार एक से ले, दो हज़ार सोलह, एक चार दो हज़ार सोलह से लेकर के तीस ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह तक passout हुए हैं, मतलब 2018 तक passout हुए हैं, इस डेट तक passout हुए, हुए हैं, वो इसके लिए एलिजिबल हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। अब बात होगी कि 18 के बाद के जितने हैं उनको क्या करना है, तो 18 का जो बाद के जितने हैं उनको जो है उनके लिए अभी कुछ नहीं निकाला गया है। जब उन डेट निकलेगा उसके लिए मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, लेकिन उसके लिए अभी बहुत लेट होगा, ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए मैं प्रोसेस बताने जा रहा हूँ कैसे आपको पेमेंट करना है। अभी पेमेंट कीजिएगा, उसके बाद में ही आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जैसे ही आप मारवाड़ी कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट में आते हैं W W W dot Marwari college Ranchi dot A C dot in, यहाँ देखिए सबसे ऊपर में आपको दिखेगा registration for 4th graduation ceremony दो हज़ार अट्ठाईस बारह दो हज़ार बाईस तक लास्ट डेट है। इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में देखिए इन्फॉर्मेशन मांगता है, आपको क्या क्या इन्फॉर्मेशन देना है। अपना नाम दीजिए, मान लीजिए कि जो भी नाम है अपना, अपना नाम भर दीजिए। डेट ऑफ बर्थ मांगेगा, डेट ऑफ बर्थ अपना भरिए, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है। वहीं पर बात करें और नीचे मेल में जैसे आप या फीमेल है तो फीमेल, अपने पिताजी का नाम और अपने माताजी का नाम, ये, ये सारा चीज़ जैसे भरते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आते हैं, वो है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। आपको यहाँ नाम नंबर अपना डालना होगा, अपना नंबर आप डालिए, जो भी नंबर आपका है नंबर जैसे डालिएगा। उसके बाद व्हाट्सअप नंबर आपका क्या है, व्हाट्सअप नंबर भी डालिए आप। जैसे कि मैं अपना नंबर अभी इसमें डाल दे रहा हूँ जिससे आपको पता चल पाए, आगे की मैं प्रोसेस बता पाऊँ। यहाँ पर लाइन आपको दिया गया है, जैसे कि मान लीजिए गोमिया बोकारो हम लिख लेते हैं। जो भी आपका एड्रेस है वो एड्रेस को आप लिख लीजिए, जैसे Ranchi तो Ranchi, पिन कोड डाल दीजिए, नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे नेक्स्ट करते हैं यहाँ पर देखिए कॉलेज इन्फॉर्मेशन आएगा, आप बॉयज़ सेक्शन से passout हुए हैं या गर्ल्स सेक्शन से passout हुए हैं उसका डिटेल देना है। तो यहाँ पर आप बॉयज़ है तो बॉयज़ सेक्शन से पास हुए हैं तो वो डालिएगा। अगर यहाँ पे देखिए बी ए है तो बी ए, बी एस सी है तो बी एस सी चॉइस सेलेक्ट कीजिए, बी कॉम है तो बी कॉम सेलेक्ट कीजिए, या वोकेशनल UG है तो इसमें करिए। जैसे मैं वोकेशनल UG से तो उसी को कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए B A, B S C, B com के लिए जो यहाँ ऑप्शन दिया गया है, जैसे बाई बी एस सी बायोटेक, आपका जो है वो आप उसमें सेलेक्ट कर लीजिए। पासिंग ईयर कौन सा था, 2016, 2017 या 2018, इससे आप कंसिडर कर सकते हैं। जो स्टूडेंट 2016, 17, 18 में passout हैं बस वही इसके लिए apply कर सकते हैं। 2018 मान लीजिए कर लीजिए। उसके बाद में सेशन जो आपका क्या था, या पी UG था तो UG होगा तो 3 साल का सेशन होगा, या PG होगा तो 2 साल का सेशन होगा। जैसे UG है तो 15 से लेकर के 18 हो गया। उसके बाद डिवीज़न में कौन सा डिवीज़न आया था, जो भी डिवीज़न रहा है, परसेंटेज कितना है टोटल वो डालिएगा। उसके बाद क्लास रोल नंबर क्या है, उसके बाद registration नंबर आपका क्या है, जो registration नंबर ऑलरेडी आपके पास, एग्जामिनेशन रोल नंबर क्या है आपका वो डालिएगा और यहाँ पर नेक्स्ट कर दीजिएगा तो आपको फ़ी पेमेंट का ऑप्शन आएगा। फ़ी पेमेंट का ऑप्शन आएगा। फ़ी पेमेंट जैसे आप फ़ी पेमेंट करेंगे, फ़ी पेमेंट करने का ऑप्शन जैसे क्लास रोल नंबर जैसे मान लीजिए मैं 23 ले लेता हूँ, ठीक है, registration नंबर MCR कुछ भी मैं अभी अभी मैं डेमो के लिए बना रहा हूँ, या फिर एग्जामिनेशन नंबर MCR जो भी आपका है, नेक्स्ट जैसे करेंगे देखिए यहाँ पर आ गया पाँच सौ रुपये पे करने का ऑप्शन। यहाँ से पे करेंगे, जैसे ही पे करेंगे आपका पेमेंट हो जाएगा। आप, आपका बस यही प्रोसेस है कि अपना सीट आपका अलॉटेड हो जाएगा पेमेंट होकर के। ये रहा प्रोसेस। आगे जो भी इन्फॉर्मेशन होगा मैं आपको साझा करूँगा और पंद्रह उन्नीस को या बीस को उसके लिए भी डिटेल मैं आपको दूंगा। और ये जो है आपने तुरंत आप अपना registration ज़रूर करा लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।